हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने जा रहे हैं एक डिश जिसका नाम है व्रत में खाने वाले कच्चे आलू के पराठे। तो कच्चे आलू के पराठे बनाने के लिए हमने सबसे पहले मीडियम साइज़ के दो आलू ले लिए हैं। अब हम इन दोनों आलू को छील लेंगे और कद्दूकस कर लेंगे। देखिए, हमने इन आलू को छील लिया है और इसे कद्दूकस भी कर लिया है। इसका हमने पानी निकाल लिया है। देखिए, ये आलू हमारे ड्राई हो गए हैं। अब हम इस आलू को एक बॉल में ले लेंगे। देखिए, हमने इसे एक बड़े बॉल में निकाल लिया है। अब हम इसमें दो हरी मिर्च डालेंगे कटी हुई और सेंधा नमक एक चम्मच डालेंगे। आप स्वाद अनुसार भी डाल सकते हैं। और चार चम्मच पिसी मूंगफली टेस्टी और क्रंची बनाने के लिए डाल लीजिएगा। और एक कटोरी सिंगाड़े का आटा, आप कुट्टू का आटा भी डाल सकते हैं इसमें। ये देखिए, हमने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप इसे ना ज़्यादा गीला करिएगा, ना कड़ा करिएगा, ठीक मीडियम करिएगा कि हमारे तवे में अच्छे से बन जाए। चाहे तो इसमें दो चम्मच पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। अब चलिए हम इसे बनाने चलते हैं। ये देखिए ये देखिए हमने तवा चढ़ा दिया गर्म होने के लिए। अब हम इसमें थोड़ा सा तेल लगा लेंगे कि हमारे पराठे इसमें चिपके ना। ये देखिए हमने लगा दिया है। देखिए अब हम इसमें डाल रहे हैं, आराम से डालिएगा। आप अपने हिसाब से इसे पतला मोटा डाल सकते हैं। और तवे में जितने आ जाए उतने डाल लीजिएगा, दो तीन आप डाल लीजिएगा इसमें। और इसे थोड़ा सा पकने देंगे। देखिए हमने तवे में दो डाल लिए हैं। अब हम इसमें साइड से थोड़ा थोड़ा तेल डाल लेंगे कि चिपके ना हो तो निकल जाए आराम से। इसे थोड़ा सा पकने देंगे। ये देखिए हमारे थोड़े थोड़े पक गए हैं, नीचे से देख लीजिएगा। अब हम इसे हम पलटा लेते हैं आराम से। ये देखिए ये देखिए हमारे कितने अच्छे प्यारे आ गए, कहीं टूटे भी नहीं। आप भी ऐसे आराम से पलटाएगा कहीं से आपका टूटे ना, और कितने अच्छे आ गए क्रिस्पी। इसे आप अब थोड़ा सा ते, तेल लगाकर इसे दूसरे साइड भी पकने देंगे। ये देखिए हमारे पक गए हैं दोनों साइड से। इसे आप धीमी आंच पर पकाइएगा, ये अच्छे आ जाते क्रिस्पी। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और सेकंड बार डालेंगे। ये देखिए हम एक प्लेट में इसे निकाल ले रहे हैं।
ये देखिए, अब हम इसी प्रकार से सेकेंड बार भी डालेंगे। देखिए, अच्छे से आप डालिएगा। ये देखिए, हमने इसे सेकेंड बार डाल लिया है। इसे आप धीमी आंच पर पकने देंगे और इसे साइड से थोड़ा सा तेल डाल लेंगे अच्छी तरह से कि ये चिपके ना। इसे आप पतले मोटे डाल सकते, ज़्यादा मोटे भी ना डालें कि ये पके ना। ये देखिए, हमारे व्रत के आलू के पराठे तैयार हो गए हैं। आप इसे दही के साथ भी खा सकते हैं, आलू की सब्ज़ी के साथ भी खा सकते हैं, अचार के साथ भी खा सकते हैं और बच्चों को भी खिलाएगा, उन्हें भी ये बहुत पसंद आएंगे। और आपको हमारा ये पसंद आया हो व्रत के आलू के पराठे तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.